Hello guys, welcome back to Virtual World. आज का ये जो वीडियो है वो स्पेशली स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए है and for the students who want to give exams on MegaExam. So let's get started. मैं आज आपको दिखाऊंगी किस तरह से स्टूडेंट्स MegaExam पे जाके एग्जाम दे सकते हैं। आपकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या कॉलेज या स्कूल ने आपको एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड प्रोवाइड किया रहता है। आपको वही यूज़र आईडी और पासवर्ड के हेल्प से आप आपकी MegaExam पे जाके एग्जाम दे सकते हो। तो यहाँ पे क्या होता है, हमारी जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है उन्होंने आपको एक मैसेज फॉरवर्ड किया रहता है जिसमें आपकी एक यूज़र आईडी मेंशन होती है, एक पासवर्ड मेंशन होता है और एक उनकी एक लिंक प्रोवाइड होती है। एक MegaExam की एक सेपरेट लिंक होती है जो स्पेशली एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की होती है, पर्सनल, पर्सनल लिंक जिसे हम कह सकते हैं। आपको वो पर्सनल लिंक पे क्लिक करके आपको लॉगिन करना पड़ेगा। आप डायरेक्टली MegaExam के साइट पे जाके लॉगिन मत करना, प्लीज यहाँ पे नोट करना, आप डायरेक्टली MegaExam पे जाके लॉगिन नहीं कर सकते। It is specially for students. ये आप सिर्फ तभी लॉगिन कर सकते हो, आपको सिर्फ आपके जो इंस्टीट्यूट ने जो लिंक प्रोवाइड की है उसी लिंक को आपको क्लिक करना है और वो लिंक को क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन करना है। उसके पहले आपको डायरेक्टली आप MegaExam के साइट पे जाके लॉगिन नहीं कर पाओगे because वहां पे कोई भी एग्जाम अपलोडेड नहीं होगी अगर आप डायरेक्टली MegaExam के ऐप या एप्लीकेशन को यूज करोगे तो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये ध्यान रखना, आपके इंस्टीट्यूट ने जो लिंक प्रोवाइड की है उसी लिंक को क्लिक करने के बाद आप लॉगिन करना। जैसे ही आप लॉगिन करते हो इंस्टीट्यूट की यूजर आईडी और पासवर्ड के हेल्प से, आपका सबसे पहले पेज पे आपको दिखेगा what is which type of exams you can be appear. That is, यहाँ पे आपको अलग-अलग एग्जाम्स की लिस्ट दिखेगी, जैसे ओरिएंटेशन एग्जाम है और उसके नीचे अगर एक से ज्यादा एग्जाम्स की एग्जाम्स अपलोड हुई रहेगी तो आपको अलग-अलग एग्जाम्स दिखेगी। जैसे है ओरिएंटेशन टेस्ट। ओरिएंटेशन टेस्ट मतलब हमारा टेस्ट का नाम होगा या आपके कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट का टेस्ट का नाम भी हो सकता है, जैसे अकाउंट्स टेस्ट या इकोनॉमिक्स टेस्ट करके, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट का नाम दिखा रहेगा और उसके नीचे ड्यूरेशन लिखी रहेगी, वो कितने मिनट्स की टेस्ट है, और फिर आपको अटेम्प्ट पे दबाना है। जैसे ही आप अटेम्प्ट पे दबाते हो आपको इंस्ट्रक्शन दिख, दिखेगा, जैसे ड्यूरेशन कितनी है, कितने टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है और आप कितने टाइम अपीयर कर सकते हो ये पर्टिकुलर एग्जाम। जैसे इसमें लिखा है one, one of one, one of one का मतलब है एक स्टूडेंट सिर्फ एक ही बार अपीयर कर सकता है। और यहाँ पे अगर two of one of to या टू ऑफ टू लिखा है तो उसका मतलब हो जाएगा कि आप दो बार एग्जाम अपीयर कर सकते हो या अनलिमिटेड अपीयर भी कर सकते हो। सो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ने कितना अटेम्प्ट रखा है। उसके बाद आपको फिर से थोड़ा स्क्रॉल करना है और थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो आपको इंस्ट्रक्शन दिखेगी जो आपके कॉलेज इंस्टीट्यूट या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या स्कूल ने मेंशन की होगी। यहाँ पे याद रखना फ्रेंड्स, ये इंस्ट्रक्शंस रीड करना बहुत ही ज़रूरी है because ये आपकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट मेंशन करेगी, जैसे उन लोग के कोई पर्सनल इंस्ट्रक्शंस होते हैं हर एग्जाम के लिए, वो इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे मेंशन होती है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा रहेगा अगर आप पढ़ लेते हो और तो ही आप आपकी एग्जाम स्मूथली दे पाओगे। और जैसे ही आपका पढ़ के हो जाता है इंस्ट्रक्शंस, स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करना। जैसे ही आप स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करते हो आपको सबसे पहले आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर वन दिखाई दिखेगा। क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर आपको दिख, दिखेगा कि आपने कितने क्वेश्चंस अभी तक कंप्लीट कर लिए हैं या अटेम्प्ट किए हैं और कितना टाइम रिमेनिंग है। क्वेश्चन वन आपको समझे, उसके नीचे लिखा रहेगा वो कितने मार्क्स का है, one marks, two marks, okay, और वो कौन से टाइप का है। Type means either it is multiple choice question या ट्रू और फॉल्स या डिस्क्रिप्टिव है, मतलब ब्रीफ में हमें कोई आंसर लिखना है या कोई शॉर्ट नोट है, वहां वहाँ से आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे जैसे कि लिखा है एमसीक्यू, सो इसका मतलब है आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है वो एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पे रहेंगे और आपको उसमें से चूज करना है। तो जैसे यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है what is the unit of mass, और आपको तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं ए, बी और सी और डी। तो आपको जो भी ऑप्शंस आपको लगता है जो ऑप्शन राइट है उसके ऊपर आपको सिर्फ क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे एक ब्लू लाइन या ब्लू आपको उसका मार्क दिख जाएगा कि आपने वो क्वेश्चन का आंसर सिलेक्ट किया है। क्वेश्चन का आंसर सिलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पे दबाना है। जैसे ही आप नेक्स्ट दबाओगे आपको क्वेश्चन नंबर टू दिखेगा और उसके कितने मार्क्स है और वो कौन से टाइप का है। क्वेश्चन नंबर टू के बाद अगर आपको लगता है आपको ये वाला पर्टिकुलर क्वेश्चन नहीं आता है और आपको टाइम लगेगा इसको सॉल्व करने के लिए, तो आप पीछे के क्वेश्चंस को फिर अपीयर कर सकते हो प्रीवियस पे क्लिक करके, या नेक्स्ट क्वेश्चन पे भी क्लिक कर सकते हो थर्ड या फोर्थ क्वेश्चन पे जाने के लिए, अथवा और ये आपको जो अपर एरो की दिख रही है आप वो क्लिक कर देना। जैसे ही आप वो अपर एरो क्लिक क्लिक करोगे आपको एक नीचे एक और एक डायलॉग बॉक्स दिखेगा, that is jump to question. Let's take an example, आपकी जो टेस्ट पेपर है वो टोटल टेन क्वेश्चंस का है और आप क्वेश्चन नंबर वन पे हो और आपने सोचा कि मैं उल्टा स्टार्ट करता हूँ, क्वेश्चन नंबर टेन से मुझे अपीयर करना है, तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन नंबर टेन पे जंप कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जंप टू क्वेश्चन पे क्लिक करना पड़ेगा।
जैसे ही आप जंप टू क्वेश्चन पे क्लिक करोगे वो आपको नीचे दिख देगा कि कौन से क्वेश्चन नंबर पे आपको जंप करना है। जैसे ये टेस्ट टेस्ट में सिर्फ पांच ही क्वेश्चन है, सिर्फ पांच ही क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे सिर्फ पांच ही ऑप्शन दिखाई दिख, दिखने में आएंगे कि आपको कौन से क्वेश्चन नंबर पे डायरेक्टली जंप करना है, और वो आप क्वेश्चन नंबर को क्लिक कर लेना है, जैसे क्वेश्चन नंबर वन या क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्लिक कर देना और फिर नेक्स्ट दबा देना। सो आपका वो पर्टिकुलर क्वेश्चन नंबर जो है वो अपीयर हो जाएगा। या आप डायरेक्टली क्लिक करोगे सिर्फ क्वेश्चन नंबर फाइव पे तो भी चलेगा, तो भी वो अपीयर हो जाएगा आपके सामने क्वेश्चन। अब जैसे ही मैंने क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्लिक किया तो मेरा एक और एक क्वेश्चन आ गया, वो है डिस्क्रिप्टिव। यहाँ पे आप देख सकते हो डिस्क्रिप्टिव लिखा है और इसकी मार्क्स यहाँ पे लिखी है। यहाँ पे मतलब होता है मुझे कोई शॉर्ट नोट लिखना है, कोई ब्रीफ में आंसर लिखना है, जैसे what is your favourite colour, one sentence भी हो सकते हैं। तो यहाँ यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आंसर आंसर की एक डायलॉग बॉक्स दी रहेगी, वो डायलॉग बॉक्स में आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो आपके आंसर्स। या अगर आपको टाइप नहीं करना और आपको कॉलेज या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ने डायरेक्शंस दिए हैं कि आपको रिटर्न में आंसर अपलोड करने हैं, तो यहाँ से आप एक अपलोड कर सकते हो आपके इमेजेस। जैसे चूज और ड्रॉप फाइल को जैसे ही क्लिक करोगे आप आपके आंसर्स जो है जो आपने लिखे हुए थे रिटर्न करके पहले से बुक में लिखे हुए थे और बुक की एक इमेज निकाल के आप अपलोड कर सकते हो। याद रखना MegaExam में हम सिर्फ इमेजेस अपलोड कर सकते हैं, सिर्फ इमेजेस। हम कोई भी टाइप का पीडीएफ या वर्ड फॉर्मेट डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर सकते। हम सिर्फ इमेजेस अपलोड कर सकते हैं और हम एक से ज्यादा इमेजेस अपलोड कर सकते हैं, एक से ज्यादा इमेजेस हम अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ हमारी इमेजेस अपलोड होगी और कुछ नहीं होगा। आपकी इमेज अपलोड हो जाने के बाद आपको नेक्स्ट पे दबाना है अगर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाना है, और अगर आपको कोई और पीछे के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो आप प्रीवियस भी क्लिक कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा ट्रू और फॉल्स। सो यहाँ पे आप देख सकते हो टाइप मुझे दिखा रहा है ट्रू और फॉल्स और उसके मार्क्स, और यहाँ पे मेरा क्वेश्चन है sun is a planet, true और फॉल्स। तो आपका जो भी आंसर आएगा आप उसको क्लिक कर सकते हो, it is true और फॉल्स। एक्चुअल में सन जो है वो एक स्टार है, तो ये वाला क्वेश्चन जो है उसका आंसर मेरा फॉल्स हो जाता है। तो यहाँ पे मैं बी पे क्लिक कर दूंगी फॉल्स, और फिर नेक्स्ट को क्लिक कर सकती हूँ फॉर नेक्स्ट आंसर, और directly I can click on submit exam. Submit exam आपके top right hand side corner पे दिया हुआ है। जैसे ही आप सबमिट एग्जाम पे दबाओगे आपकी इस एग्जाम जो है या आपकी टेस्ट जो है वो सबमिट हो जाती है।
सबमिट आइकॉन दबाने के बाद आपको वो लोग फिर रिकन्फर्म करते हैं कि एक्चुअल में आपको सबमिट करना है या नहीं करना है, या आपको आपके आंसर्स एडिट करने हैं। तो यहाँ पे आपको फिर से सबमिट दबाना है अगर आपको सबमिट करना है, वरना आप कैंसिल करोगे तो भी चलेगा। जैसे ही आप सबमिट कर दोगे आपको और एक इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि आपने ये एग्ज़ाम कंप्लीट कर दी है, thank you. तो इससे क्या होता है फ्रेंड्स, आपका जो भी एग्ज़ाम था वो कंप्लीटेड हो जाता है, सबमिट हो जाता है और वो इंस्टीट्यूट के पास पहुंच जाता है। आपको कहीं भी घर के बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं पड़ती by using MegaExam application to appear for your exam. So I hope guys आपको मेरी आज की वीडियो समझी होगी and do like, share and subscribe and thanks for watching Virtual World. Stay safe and stay healthy.